बात है 2004 की। हिजबुल मुजाहिदीन के दो टॉप लेवल कमांडर्स अबू तोरारा और अबू सब्जार, इन दोनों का काम था कश्मीर में रिक्रूटमेंट करना, यूथ को रेडिकलाइज करना, उनका ब्रेन वॉश करना और उन्हें आतंकवादी बना देना, ताकि वो भारत विरोधी गतिविधियों के अंदर हिस्सा ले और भारतीय सेना के ऊपर अटैक करें। ये दोनों एक आदमी से मिलते हैं। आदमी की हाइट होगी तकरीबन 6 फुट 2 इंच, गठीला नौजवान। वो अपना नाम बताता है इफ्तिकार भट्ट। वो इन दोनों से कहता है कि 2001 में भारतीय सेना के ऑपरेशन में उसका भाई मारा गया है और वो भारतीय सेना से अपने भाई की मौत का बदला लेना चाहता है और इसी के लिए वो इन दोनों के पास आया है। 3 साल से वो उन दोनों से मिलने का इंतजार कर रहा था, पर बड़ी मुश्किल से वो उनसे मिला है। ये दोनों कमांडर्स को पहले उसकी बात पर यकीन नहीं होता है, पर वो देखते हैं कि नौजवान गठीला है, उसके अंदर जो बदले की आग है उसे भारतीय सेना के विरुद्ध इस्तेमाल किया जा सकता है, तो वो उसे अपने साथ शामिल कर लेते हैं। पर फिर भी इन दोनों आतंकवादियों में से अबू तोरारा, उसे इफ्तिकार भट्ट की बात पे यकीन नहीं है और वो बार-बार उससे पूछता है कि आखिर तू है कौन। इफ्तिकार भट्ट उसे बोलता है कि आप बस मुझे ट्रेनिंग दीजिए, आप जैसा बोलोगे मैं वैसा करने के लिए तैयार हूं, मुझे सिर्फ अपनी भाई की मौत का बदला लेना है। समय बीतता जाता है। इफ्तिकार भट्ट बड़ी बड़ी दाढ़ी, बड़े बड़े बाल और चेहरे पे एक अजीब सी खामोशी, एक अजीब सी शांति, बिल्कुल काम। शुरुआत में तो इफ्तिकार भट्ट बड़ा चुप-चुप होता है, पर एक दिन जब ये दोनों आतंकवादी बैठे होते हैं, वो एक नक्शा लेके इनके पास पहुंचता है। उस नक्शे के अंदर एक पूरी प्लानिंग थी कि कैसे भारतीय सेना की एक चौकी को तबाह करना है। जब वो दोनों आतंकवादी इस नक्शे को देखते हैं तो वो बहुत प्रभावित होते हैं। वो इफ्तिकार भट्ट को देखते हैं और इस नक्शे को देख के वो समझ जाते हैं कि इसके लिए उसने बहुत प्लानिंग की है। लंबे समय से वो भारतीय सेना का पीछा कर रहा है, because उस नक्शे के अंदर एक छोटी से छोटी बारीकी को उसने मार्क किया था। अब यकीन लगातार बढ़ता जा रहा है, पर फिर भी जो अबू तोरार है उससे अभी तक यकीन हुआ नहीं है। उस नक्शे के ऊपर तीनों लोग बैठकर बात करते हैं और यह तय होता है कि हाँ, इस तरीके से हम हमला करेंगे। हिजबुल मुजाहिदीन के दो और आतंकवादियों को बुलाने की बात की जाती है और साथ में ग्रेनेड को लेकर आने की भी बात की जाती है। ये दोनों आतंकवादी कहते हैं कि अब बाहर जाने का टाइम आ गया। बाहर जाने का टाइम मतलब यहां से अंडरग्राउंड होने का टाइम आ गया। वो इफ्तिकार भट्ट को बोलते हैं कि तुम भी अपने गांव चले जाओ जहां से तुम आए हो, पर इफ्तिकार भट्ट साफ मना कर देता है। वो बोलता है मैं अपने गांव तब तक नहीं जाऊंगा जब तक मैं अपनी भाई की मौत का बदला नहीं ले लेता। उसके बाद सुन के वो दोनों आतंकवादी उसे अपने साथ एक सीक्रेट टेररिस्ट कैंप के ऊपर ले जाते हैं जो शोपियां के नजदीकी था। एक दिन कैंप के अंदर तीनों आतंकवादी बैठे होते हैं। बात उसी समय की है कि बस अब हमला होने ही वाला है। अबू तोरारा, जिसे अभी तक इफ्तिकार भट्ट के ऊपर यकीन नहीं था, वो अबू सब्जार से बोलता है कि मुझे इस पे यकीन नहीं है। अबू सब्जार बोलता है कि फिर तू चाहता क्या है? इफ्तिकार उनके सामने आता है, कंधे पर ए के फोर्टी सेवन लटकी हुई है।
अबू तोरार इफ्तिकार से बोलता है, सच बता तू है कौन? इफ्तिकार कुछ समय तक तो खामोश रहता है, उसके बाद वो अपनी गन को कंधे से उतार के नीचे पटक देता है और उन दोनों आतंकवादियों से तेज आवाज में बोलता है कि अगर तुम्हें मुझ पे यकीन नहीं है तो गोली मार दो, क्योंकि अगर तुम मुझ पे यकीन नहीं कर सकते तो तुम्हारे पास मुझे गोली मारने के अलावा कोई चारा नहीं है। थोड़ी देर के लिए माहौल बिल्कुल शांत हो जाता है और उसी पल इफ्तिकार भट्ट अपनी नाइन एम एम पिस्टल निकालता है और दोनों आतंकवादियों को गोली मार देता है। दो गोली सीने में और एक गोली सर के अंदर। उसके बाद सारे हथियार को लेकर वो आर्मी कैंप में पहुंच जाता है। यहां पर हम जिस इफ्तिकार भट्ट की बात कर रहे हैं, दरअसल वो है वन PARA SF के मेजर, major mohit sharma. आप सोचिए कैसा ब्रेव ऑफिसर, जिनकी स्टोरी को सुनकर लगता है कि शायद ये किसी मूवी की स्टोरी है, पर ये रियलिटी है। आपको क्या लगता है इंसान का सबसे बड़ा डर क्या होता है? इंसान का सबसे बड़ा डर होता है मौत, कि किसी दिन वो मर जाएगा और कहीं वो मर ना जाए। पर major mohit sharma दिन रात उन आतंकवादियों के साथ रहे जो उन्हें कभी भी मार सकते थे, अपने माथे पर एक शिकन तक नहीं आने दी। आप उनकी साइकोलॉजिकल कंडीशन को समझिए। मैं हमेशा बात करता हूं इमोशनल इंटेलिजेंसी की, कि अपने इमोशंस को कंट्रोल करना कितना जरूरी है। वन PARA SF के एक ऐसे कमांडो जो दुश्मन के साथ रहकर भी पता था इतने समय तक साथ में, सप्ताह महीनों साथ में रहे, पता है कभी भी अगर थोड़ी सी भी भनक लगी तो ये आतंकवादी मुझे मार देंगे, पर चेहरे पर एक शिकन नहीं। इसी को तो बोलते हैं इमोशनल इंटेलिजेंसी, अपने इमोशंस पर अपना कंट्रोल होना। और यही सबसे बड़ी बात होती है एक आर्म फोर्सेस के अधिकारी की। आज हम उन्हीं के बारे में जानेंगे क्योंकि आज major mohit sharma का वीर गति दिवस है। major mohit sharma एक ऐसा नाम जो बहुत सारी चीजें हमको सिखाता है। जब आप इनकी लाइफ के बारे में जानेंगे तो समझेंगे ये कितने जिंदा दिल थे, कितने कॉन्फिडेंट थे। और एक चीज जो इनकी लाइफ से सबसे ज्यादा आपको सीखनी चाहिए वो है नेवर गिव अप, कि एक बार जो कमिटमेंट कर दिया उसको पूरा करना ही है। तो चलिए जानते हैं इफ्तिकार भट्ट उर्फ major mohit sharma के बारे में। शुरुआत करते हैं इनकी जर्नी की। major mohit sharma, जिनका जन्म 13 जनवरी 1978 को रोहतक हरियाणा के अंदर हुआ। शुरुआत की स्कूलिंग मानवस्थली स्कूल जो कि साउथ दिल्ली में है, वहां से इन्होंने कंप्लीट करी। और उसके बाद हॉली एंजल स्कूल और उसके बाद डीपीएस स्कूल जो कि गाजियाबाद में, वहां से इन्होंने आगे की अपनी एजुकेशन कंप्लीट करी। इनके माता-पिता को कभी भी नहीं लगा था कि major mohit sharma Indian arm forces को ज्वाइन कर पाएंगे। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीजन है। major mohit sharma के बड़े भाई मधुर शर्मा, जो उनसे पढ़ाई में काफी अच्छे थे, उन्होंने भी इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करने की काफी कोशिश करी, पर वो ज्वाइन नहीं कर पाए थे। तो उनके माता-पिता को लगा कि जब बड़े भाई ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो major mohit sharma कैसे ज्वाइन करेंगे। major mohit sharma के बचपन का नाम था चिंटू, है ना। माता-पिता के बहुत लाडले। इन पिक्चर्स के अंदर आप देख सकते हैं।
बट उनके अंदर एक बड़ी अमेजिंग सी बात थी। एक वर्ड होता है ना, determination. Major Mohit Sharma was a man of his commitment, कि जो कमिट कर लिया है अपने आप से उसको किसी भी कीमत पर कंप्लीट करना ही है। major mohit sharma ने ठान लिया कि मुझे इंडियन आर्म फोर्सेस ज्वाइन करनी ही है, चाहे जो हो जाए। उसके लिए उन्होंने जी तोड़ मेहनत करी और सोचिए, जी तोड़ मेहनत करने के बाद एनडीए एग्जाम को भी क्लियर करा और उसके बाद एसएसबी को भी क्लियर कर लिया। मजे की बात है कि शुरुआत में परिवार में बताया ही नहीं कि वो एनडीए ज्वाइन करने वाले। जब रिटर्न क्लियर हो गया उसके बाद बड़े भाई को बताया कि हाँ मेरा रिटर्न क्लियर हो गया है। देखिए बहुत बड़ी बात होती है। major mohit sharma बहुत ही जिंदा दिल इंसान। इनकी हॉबीज के बारे में अगर मैं बात करूं तो गिटार बजाने का शौक था, गाना गाने का शौक, अमिताभ बच्चन के बहुत बड़े फैन, जिंदा दिल आदमी, कहते हैं ना लेवलीनेस एक ऑफिसर्स लाइक क्वालिटी होती है, वो इनके अंदर थी। किसी भी सिचुएशन हो, सिचुएशंस कितनी भी बिगड़ जाए, कभी भी इन्होंने प्रेशर लिया ही नहीं, हंसते हंसते हर सिचुएशन का सामना किया और ये बहुत जरूरी होता है। अब देखिए ना, हिजबुल मुजाहिदीन के कैंप के अंदर है, दो आतंकवादी इनके साथ है, बट चेहरे के ऊपर एक शिकन तक नहीं है। किसी भी सिचुएशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। Presence of mind, emotional intelligence, आप जितनी भी क्वालिटीज की बात करेंगे वो major mohit sharma के अंदर थी। बहुत जिंदा दिल इंसान, फोटो खिंचवाने का बड़ा शौक था, गिटार बजाते थे, गाना गाते थे। फाइनली अपने डिटर्मिनेशन के साथ, अपने कमिटमेंट के साथ बहुत मेहनत करी और एनडीए के अंदर इन्होंने एडमिशन ले लिया, एनडीए को क्वालिफाई कर लिया। एनडीए की जर्नी भी बड़ी इंटरेस्टिंग रही। आगे बढ़ने का शौक, सबसे आगे रहना है मुझे, कमिटमेंट किया, कभी हार नहीं मानी, हर चीज में अपना हंड्रेड परसेंट देते थे। एनडीए के अंदर भी यही सिलसिला जारी रहा। एनडीए के अंदर हर स्पोर्ट्स में सबसे आगे, टॉप कैडेट्स के अंदर major mohit sharma थे। आप यकीन नहीं करेंगे बट इनकी हॉर्स राइडिंग इतनी बढ़िया थी कि आज के टाइम पर भी major mohit sharma जैसा हॉर्स राइडर आपको शायद ही मिलेगा। सबसे पसंदीदा घोड़ा इंदिरा, कर्नल भवानी सिंह ने इनको हॉर्स राइडिंग की ट्रेनिंग दी। इतना ही नहीं, इसके साथ साथ स्विमिंग के अंदर, स्विमिंग के साथ साथ बॉक्सिंग के अंदर भी ये चैंपियन थे। फिजिक बहुत अच्छी, छह फुट दो इंच हाइट थी। फाइनली तीन साल तक एनडीए का सफर इन्होंने बहुत अच्छे से कंप्लीट करा और अपना बेस्ट इन्होंने वहां पर दिया, जो कि बहुत बड़ी बात है। उसके बाद सन 1998 में major mohit sharma ने आईएमए को ज्वाइन करा, इंडियन मिलिट्री एकेडमी। वहां पर भी major mohit sharma ने अपने प्रदर्शन से सबको चकित कर दिया। He was the best of the best. और फाइनली वहां पर उन्होंने बटालियन कैडेट एडजुटेंट के पद से सम्मानित किया गया। major mohit sharma इस तरह के व्यक्ति थे कि वो जिस भी चीज में हिस्सा लेते, जिस भी कंपटीशन के अंदर हिस्सा लेते, उसमें नंबर वन आते थे। देखिए बहुत बड़ी बात है, हारना कभी उन्होंने सीखा ही नहीं। वो जो माइंडसेट है ना, उस माइंडसेट से हमें सीखना चाहिए। फाइनली major mohit sharma कमीशन हुए और उन्होंने ज्वाइन करा fifth battalion the Madras regiment को। शुरुआत में पोस्टिंग हैदराबाद रही, उसके बाद तीन साल तक उन्होंने वहां पर सर्विस दी और इस सर्विस के दौरान वो थर्टी एट आरआर के साथ कश्मीर के अंदर भी कई ऑपरेशंस का हिस्सा बने। बट major mohit sharma का एम था PARA SF को ज्वाइन करना और फाइनली उसके बाद major mohit sharma ने वन PARA SF को ज्वाइन करा।
काफी कठिन ट्रेनिंग के बाद, काफी कड़े परिश्रम के बाद major mohit sharma ने वन PARA SF को ज्वाइन कर लिया और कश्मीर में कई बड़े ऑपरेशंस को अंजाम दिया। यही वो समय था 2004 का जब major mohit sharma इफ्तिखार भट्ट बने और दो आतंकवादियों को मौत के घाट उन्होंने सुला दिया था। उसके बाद लगभग दो साल तक बेलगाम के अंदर कमांडो ट्रेनिंग स्कूल में वो ट्रेनर के पद पे भी रहे। आप समझिए उनकी क्षमता के बारे में, वो इतने सक्षम थे कि कमांडो ट्रेनिंग स्कूल के अंदर कमांडोज को ट्रेनिंग देते थे। ही वॉज द ट्रेनर, जो कि बहुत बहुत बड़ी बात है। उसके बाद वापस से उन्हें कश्मीर के अंदर तैनात कर दिया गया और यहीं पर वो दुखद इंसिडेंट हुआ। 21 मार्च 2009 की बात है। ये पता लगा कि हिजबुल मुजाहिदीन के कुछ आतंकवादी जंगल में छुपे हुए हैं। major mohit sharma अपने कुछ साथियों के साथ उन्हें मारने के लिए पहुंचे। मिशन एक ही था, जितने भी आतंकवादी उन्हें न्यूट्रलाइज करना है। बट सडनली आतंकवादियों ने हमला शुरू कर दिया, दोनों ओर से फायरिंग होने लगी। इसी बीच major mohit sharma के एक साथी को गोली लगी। वो अपने साथी को बचा के ला रहे थे, उस बचा के लाने में ही major mohit sharma को कई गोलियां लगी। उसके बाद भी वो डट कर सामना करते रहे। तकरीबन चार आतंकवादियों को उन्होंने मौत के घाट उतार दिया, बट उनकी चोट इतनी गंभीर थी कि major mohit sharma वीर गति को प्राप्त हो गए। इस ऑपरेशन के कुछ दिनों पहले ही major mohit sharma छुट्टी पे जाने वाले थे। उनकी छुट्टी मंजूर भी हो गई थी। उनका एक साथी जिसके कजिन की मृत्यु हो गई थी, जब उनका साथी सीओ साहब के पास पहुंचा और उसने कहा कि उसके कजिन की डेथ हो गई है और उसे छुट्टी चाहिए, तो सीओ साहब ने मना कर दिया क्योंकि इतने सारे लोगों को एक साथ छुट्टी पे भेजना पॉसिबल नहीं था। जब major mohit sharma को बात लगी कि उनके साथी की छुट्टी सैंक्शन नहीं हुई है, तो major mohit sharma अपने सीओ साहब के पास गए और उन्होंने रिक्वेस्ट करी कि उनके साथी को छुट्टी दे दी जाए और उनकी छुट्टी को एक महीने बाद एक्सटेंड कर दिया जाए। देखिए कितनी बड़ी बात है ये। इसे ही तो कहते हैं जिंदा दिली, कि अपने से पहले दूसरों की परवाह करना। major mohit sharma को उनके पराक्रम के लिए, उनके अदम्य साहस के लिए मरणोपरांत Ashoka Chakra से सम्मानित किया गया। major mohit sharma एक ऐसा व्यक्तित्व जो हर भारतीय को ये सिखाता है कि अगर आप अपने मन में कुछ ठान ले तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। और दूसरी चीज, देश से बड़ा कुछ भी नहीं होता है, हम खुद भी नहीं। तो आज हमने major mohit sharma के बारे में जाना। आज उनके बलिदान दिवस पे, आज उनके वीरगति दिवस पर पूरे Defence Wallah टीम की तरफ से मैं उन्हें शत शत नमन करता हूं। जय हिंद, जय भारत।